न्यूस धमा का लाइब यहां सिर्फ सच ही लिखेगा नमस्कार न्यूस धमा का लाइब में आपका स्वागत है मैं कुल्दीप चौधरी अभी मैं SSP ओपीस से लाइब हूँ और मामला बिर्सनगर जो नंबर छे का है क्या मामला है जो पीडिते उसी समझाने कुछिस करते है क्या मामला है पूरे डिटेल में बते हैं मामला यह है कि अंकल जी का 82 साल उमार है इनकी बड़ी बहु चोटी बहु दोनों मिलकर इनको टॉर्चर कर रही है बेटा लोग भी कर रहा है जब अंकल मेरे पास आयते तो हम इनको लेके थाना गय हुए थे थाना कोई सुनवाई क्यूंनि करता हैं इनकी बड़ी बहु कहीं सुनता है जबकि बड़ीव बहु 20 साल पहले किसी के साथ भाग गया अचानक से आकर बोलती मेरे को अपना हिस्सा दो जो बहु है बाहर में रही उसके बाद में आके अपना जो जमीन में कब्जा करने को दिये हैं तो लोकल लोकल थाना जो बिर्सानगर क्या बोल रहे हैं कोई करवाई नहीं करता है खाली बोलता जाईए हम देख लेंगे और जब इनकी बड़ी वहू जाती है तब बिरसानगर इन लोगों को बुलाता है मतलब बिरसानगर में जब कोई कारवाई किसी तरह कर नहीं हो तब अभी किस से मिलने आए है क्या बोले क्या माम्ला पूरा जानकारी लेते के कि बुटन रही है कि बिस बुची साल पहले और उम्हें वोगी थि और किसी आजमी के साथ अभी यहां आकर हम्लिंड को कर रही है पिताजी को रोजाना गाली ग़ड़ाजंट को धखम धुकी करते रहता है मार पीट गाली गुलो जो और खाना उना खाना उना नहीं देता तो लोकल थाना में कंप्लेंड किये थे जी हां किये हैं क्या बोल रहा है लोकल थाना भी सुनवाई नहीं कर रहा है किसी तरह कोई मदद नहीं जी नहीं किन से मिलने आई यहां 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 सपी साब से मिलने मिला तो ये लोग समाज से भी का रेणु रेणु जी जो समाज सेवा करते उन्हींसे लोग मदद मांगने के लिए आये हैं तो क्या लगर आपको यहां से कुछ मदद को मिद लग रहे हैं बिलकुल मदद मिले गही और हम लोग भी चाहते कि इनको न्याय मिले इनकी जमीन है जो मर्जी करें जिसको मर्जी दे न्या दे जबरदस्ति कि इसके उपर थोपा ना जाए बहुल लोग जो जबरदस्ति इनको टॉर्चर कर रही है बिरसन अगर से यहां पेसे स्पी के पास में न्या